और जब वो यात्रा शुरू की थी तब इंडिया अलायंस जैसी कोई चीज नहीं थी। तो मैं ये महसूस करता हूँ कि जिस क्षेत्रों से RAHUL GANDHI जी गुजरेंगे उन क्षेत्रों में इंडिया अलायंस के घटक दलों का एक बड़ा राजनीतिक आपको वैक्यूम देखने को मिलेगा। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि राहुल जी और इंडिया अलायंस के लोग जो भी दल हैं जिन जिन स्टेटों में, उनसे एक अच्छा सा समन्वय बना के ये प्रयत्न करेंगे कि उस यात्रा को कितना और सक्सेसफुली किया जा सकता है। मैं एक राजनीतिक व्यक्ति होने के नाते ये महसूस करता हूँ कि ये Bharat Nyay yatra के साथ-साथ 2024 का जो चुनाव है और इस सरकार के द्वारा जो देशवासियों पे अन्याय है, जिसका मीडिया ट्रायल नहीं हो रहा, ये कोई कुछ भी कह ले कि नरेंद्र मोदी की यूएसपी ये है, वो है, एक्स है, वाई है, जेड है। मनोज यादव के हिसाब से नरेंद्र मोदी की जितनी भी राजनीतिक कारगुजारियाँ हैं उनका ट्रायल नहीं होता। जिस दिन ट्रायल हो जाएगा, नरेंद्र मोदी और बीजेपी के प्रदेश की सरकारें भड़ाम से वैसे गिर जाएँगी जैसे कि पानी का बुलबुला उठता है और फूट जाता है। सिर्फ मीडिया ट्रायल की जरूरत है। तो निश्चित तौर पे मैं सकारात्मक होकर इस बात को सोच रहा हूँ कि ये दूसरी यात्रा, इसमें निश्चय ही मौजूदा सरकार के द्वारा जो देशवासियों के साथ अन्याय हो रहा है उसका एक मीडिया ट्रायल होगा, यानी कि कनेक्टिविटी होगी उन नेताओं की जनता के बीच, मौजूदा सरकार किस तरीके से अन्याय कर रही है, किस तरीके से वो ये चाहती है कि इस देश में जो जनता के मुद्दे हैं उनको पूरी तरीके से खारिज कर दिया जाए और जो सरकार परोसे ओपियम की तरह, किसी नशे की तरह जो परोसे, उसमें जनता मंत्रमुग्ध रहे और उसी को सिर्फ।
नहीं, लेकिन मनोज जी, जो बात जो बात आप कह रहे हैं, जो बात आपने कही, और मैं वही सवाल जो पुष्पराज से कर रही थी कि जब पूरा वातावरण और पूरा जो मीडिया है वो केवल और केवल राम मंदिर की बात करेगा कि देखिए कितनी लागत लगाई मंदिर में, इतने सारे लोग पहुंचेंगे चावल लेके और पता नहीं क्या-क्या लेके, पूरा पूरा जो मीडिया है वो वहां पर केवल और केवल राम मंदिर की बात करेगा, तो ऐसे में इस न्याय यात्रा को कितना ट्रैक्शन मिलेगा, इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, लोग इस पर बात कर रहे हैं कि कितनी असरदार होगी ये यात्रा। जी
देखिए, मेरे पास एक शब्द है जो मैंने कल ही एक बड़े चैनल पे बोला था और वो मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ। इस पैनल में बैठे तमाम बुद्धिजीवी लोग मेरी इस बात को जरूर ताकीद करेंगे कि मैं सही कितना हूँ, गलत कितना हूँ। अब बीजेपी का जो सपना था, जो आडवाणी ने यात्रा निकाली थी, जो राम मंदिर बनाने की बात थी, उन सब पे विजयश्री प्राप्त हुई बीजेपी को और मंदिर बन रहा। लेकिन मुझे याद है और जहाँ तक मैं सही हूँगा तो माता सीता जी ने शायद श्राप दिया था कि अयोध्या श्रापित है। मैं बचपन से ये बात सुनता आया हूँ और हमेशा अयोध्या विवादित रहेगी, ये कुछ इस तरह का कोई श्राप था। तो मैं उसको देख रहा हूँ लगातार दो तीन दिन से, क्या नहीं मंदिर बन गया है, उसका उदाहरण उद्घाटन होने वाला है, लेकिन उसके बावजूद भी अयोध्या का विवाद नहीं खत्म हो रहा है। कैसे? कोई किसी को निमंत्रण दिया जा रहा है, उससे कहा जा रहा है आप आना मत, आना मत, हम निमंत्रण तो दे रहे हैं। चंपत राय एंड कंपनी जो निमंत्रण तो दे रही है उनको, जिन्होंने राम मंदिर बनाने में बड़ा सहयोग किया, अपना जीवन के तमाम सारे दशकों को उन्होंने उसमें लगाया, उनसे लेकिन करे आप आइएगा मत, निमंत्रण तो हम दे रहे हैं। दूसरी तरफ अगर किसी को निमंत्रण दे रहे हैं और वो कह रहे हैं कि नहीं हम नहीं आएंगे, हम विड्रॉ करते हैं, हम नहीं आएंगे, तो वहां उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि ये राम विरोधी देखो आ नहीं रहे हैं यहाँ। तो जो माता सीता का श्राप है, उस बात से मैं पूरी तरीके से निश्चित हूं कि कुछ भी कर ले बीजेपी, वो विवादित थे, विवादित हैं और विवादित ही रखेंगे भाजपा वाले, क्योंकि अगर उनकी मंशा स्पष्ट होती तो अब राम मंदिर बनने के बाद उसको स्पष्ट रूप से देश को समर्पित करके उस मुद्दे से बीजेपी हट जाती। लेकिन चंपत राय टाइप के लोग चंपत ही लगा रहे हैं, वो पूरी जिंदगी आरएसएस की राजनीति की है, अब मंदिर राम जन्मभूमि ट्रस्ट के महासचिव बने बैठे। तो इसका मतलब ये बीजेपी का निजी प्रोग्राम है।
हम्म।
और इस देश में दो राम है, रामायण की कोई गिनती नहीं है। जो बुद्धिजीवी इस पैनल में जिसको जानकारी वो बता दीजिएगा, पैंतीस रामायण लिखी गई है कि सैंतीस लिखी गई कि चालीस लिखी गई, वो वो क्लियर कर देगा मुझे। लेकिन राम दो हैं, ये बात मैं स्पष्ट कर दे रहा हूं। एक राम जो ब्रह्मांड में निहित है, दूसरे राम जो बीजेपी के हैं, जिनको राम रोज मार्केट में बैठाल के बीजेपी बेचती है और वो राम बिकते भी है। मतलब इसको कहने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं स्पष्टवादी हूं, मुझे डर भी नहीं लगता है।
जी। नहीं, नहीं, ठीक।
उनको बीजेपी बेचती है और वो बिकते हैं।
नहीं।
लेकिन जो रियल राम है वो जनता की आवाज सुनेंगे, वो उस देश के लोगों की बात सुनेंगे और उस मर्यादा में रह के बात करेंगे।
हम्म।
तो ये स्पष्ट है कि इंडिया अलायंस इस दूसरी जो Bharat Nyay yatra है इसके जरिए सामाजिक न्याय की बात करेगा, जातीय जनगणना की बात करेगा। स्पष्ट रूप से Congress और इंडिया अलायंस के तमाम सारे ऐसे एजेंडे हैं जो एक ही स्टेज पे खड़े नजर आते हैं, उन मुद्दों पे बात होगी, कनेक्टिविटी होगी।
आपकी बात सुनकर मुझे ये लग रहा है कि जब RAHUL GANDHI मणिपुर टू मुंबई के रास्ते में होंगे तो उसमें इंडिया अलायंस के जितने भी पार्टनर्स हैं, जितने भी राजनीतिक दल हैं, अब वो भी शामिल होंगे। क्या मैं ये ठीक समझ रही हूँ?
अगर, अगर ये शामिल नहीं हुए तो उस यात्रा का कोई मतलब नहीं।
मैं बिल्कुल स्पष्ट बात बता दे रहा हूँ, अभी तक कोई इस पे पुष्टि नहीं है, लेकिन अगर सामाजिक Bharat Nyay yatra में इंडिया अलायंस के घटक दल नहीं शामिल हुए तो इस न्याय यात्रा का कोई मतलब नहीं निकलेगा, कोई मतलब नहीं निकलेगा।
ओके, ठीक है। और हम्म। ठीक।
क्योंकि वही बात जो मैं आपसे लगा।